दोस्तों, आज का वीडियो जो रहने वाला है काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है आप लोगों के लिए, क्योंकि आज के वीडियो की हेल्प से आपको आइडिया लगेगा। कभी भी आप क्वालिटी इंश्योरेंस और Quality control के Interview में बैठोगे तो आपसे क्या-क्या पूछा जा सकता है तो वो इस वीडियो में आप सीखने वाले हो। भले आप किसी भी Interview में जाओ, बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन के Interview में जाओ, Highway कंस्ट्रक्शन में, और एज ए Quality Engineer या Quality control QA/QC में आपको आना क्या चाहिए वो भी इस वीडियो में से आप सीखने वाले हो। मैं मस्ट कहूँगा, अगर ये सोच रहे हैं कि इस करियर में हमें जाना है तो ये वीडियो प्लीज़ छोड़ना नहीं, क्योंकि इसमें आप बेसिक से एडवांस तक आपको क्या-क्या आना चाहिए आप साइट से जाने से पहले वो आपको पता चलने वाला है। ठीक है, तो ये इसमें एक कोर्स भी है, कोर्स आप पे होता है, कोर्स आपको लेना है, वो स्किल आपके अपने सीवी में डालनी है नहीं डालनी वो आप पे डिपेंड होता है। लेकिन वीडियो देख लेना क्योंकि नॉलेजेबल वीडियो है, जैसे हमारी रेगुलर वीडियो रहती है वैसे वीडियो आपके लिए रहने वाली है। सबसे पहले इसमें चीज़ क्या है, एलिजिबिलिटी क्या है, कौन इस कोर्स को ले सकता है, पहले कोर्स का थोड़ा मैं बता दूं फिर आपको मैं आगे बताता हूँ। नया बैच है, फ्रेशर या कॉलेज स्टूडेंट है, वर्किंग प्रोफेशनल है, लैब असिस्टेंट है, diploma, BTech, MTech, non technical person है, कोई भी इस कोर्स को ले सकता है क्योंकि सबके लिए बेनिफिशियल है ये। तो इसमें स्कोप क्या होता है QA/QC Engineer का। देखो फील्ड में इस समय जो फ्रेशर QA/QC अगर जाता है तो उसकी 4.3 लाख पर सैलरी लगती है। साइट सुपरवाइजर और साइट इंजीनियर से सबसे ज़्यादा फ्रेशर में जो सैलरी रहती है वो रहती है QA/QC में। एवरेज सैलरी भी 4.3 से 18 लाख तक रह सकती है आपकी, अगर आप इस डिपार्टमेंट में जाते हो। और कंपनीज कौन सी है, एल एन टी है, टाटा है, एफकॉन है, शापूरजी फुलनजी है, या दिलीप बिल्डकॉन, ऐसी बड़ी बड़ी एम एन सी कंपनीज हैं या इंडिया की जो टॉप कंपनीज है उसमें मौका आपको मिलता है। अभी मेन बात करते हैं कि आपको आना क्या चाहिए और साइट पे जाके आप कैसे करोगे। ठीक है, तो इसमें आपके पहले तो आपको रोल और रिस्पॉन्सिबिलिटी पता होनी चाहिए कि एक क्वालिटी इंश्योरेंस और Quality control पर्सन जो रहता है उसको क्या उसकी रोल है, क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है। फिर ओरिजिनल ग्राउंड लेवल जब होता है, मैं बेसिक ऊपर से स्टार्ट करूंगा, नीचे नीचे हम जाते जाएंगे। ये Highway की पहले बात कर लेता हूँ। तो उसमें जो लैब में टेस्ट किए जाते हैं या साइट पे टेस्ट किए जाते हैं, दोनों आपको आने चाहिए। लैब में सैंपल कलेक्शन कैसे होती है, ग्रेन साइज एनालिसिस कैसे होती है, Atterberg limit, plasticity index, free swelling index, maximum dry density, ये सब चीज़ें होती हैं। उसके बाद आपका होता है एफडीटी, जो, जो एग्जिस्टिंग ग्राउंड लेवल होता है उस पर हम साइट पे जाके करते हैं। फिर आती है हमारी जहाँ रोड की कंस्ट्रक्शन होती है, एम्बैंकमेंट होती है जो, तो उसमें भी लैब में क्या टेस्ट किए जाते हैं और साइट पे क्या किए जाते हैं। लैब में होता है सेम जो sample collection, grain size, Atterberg, plasticity index, free swelling, ये एम्बैंकमेंट में भी होता है। और फील्ड में किया जाता है एफडीटी और मॉइस्चर कंटेंट टेस्ट इसमें किया जाता है। फिर सब ग्रेड और अर्दन शोल्डर में लैब में जो करते हैं sample collection, grain size, Atterberg, free swelling, maximum dry density, और जो साइट पे किया जाता है एफडीटी और मॉइस्चर मॉइस्चर कंटेंट टेस्ट। फिर जो ग्रेनुलर सब बेस होता है उसमें सेम जो होते हैं सैंपल से लेके मिक्स डिज़ाइन तक, aggregate impact value, dry density, water absorption, ये सब होते हैं।
और फील्ड में ऐड हो जाता है हमारा सरफेस लेवल टेस्ट इसमें। फिर वाटर बाउंड मैकेडम में आपका size analysis, grain size, sample collection Atterberg, फिर index, water absorption, aggregate, impact value, flakiness और इलोंगेशन इंडेक्स इसमें ऐड हो जाता है। और साइट पे आपको करना पड़ता है इसमें वॉल्यूमेट्रिक टेस्ट और मॉइस्चर कंटेंट टेस्ट करना पड़ता है। वेट मिक्स मैकेडम में आपका जो सैंपल कलेक्शन, ग्रेन साइज, इसमें जो एड ऑन आपके होते हैं वो होता है स्पेसिफिक ग्रेविटी टेस्ट किया जाता है और मिक्स डिज़ाइन का सेम, इसमें एफडीटी और मॉइस्चर कंटेंट किया जाता है। फिर जो प्राइम कोड और टैग कोड डाला जाता है, आपका सब कुछ हो जाता है जहाँ गाड़ी चलती है हमारी प्राइम कोड टैग कोड में, तो उधर हमारा सीप टेस्ट फॉर इमल्शन और विस्कोसिटी का, और फिर साइड पे टेस्ट और स्प्रेड रे टेस्ट किया जाता है। फिर जो ओपन ग्रेड प्रीमिक्स है कारपेट एंड सील कोट में, उसमें आप सामने देख रहे हो, ये पूरा नोट करके रखो, ये आपको आ, सीखना है अगर आपको किसी Interview में जाना है। अगर ये सब चीज़ें आती हैं तो आप किसी भी Interview में बैठो आप क्लियर पक्का होंगे, क्योंकि इसमें प्रोसीजर होता है, आप इसको परफॉर्म नहीं भी करोगे, प्रोसीजर पता होगा तो आप इजीली कर सकते हो, ठीक है। और ये आप इस कोर्स में भी सीख सकते हो अगर आपको नहीं कहीं मौका मिल रहा है, और ये अच्छे प्राइस में आपको सिखाने वाले। डेंस बिटुमिन मैकेडम जो रहता है, mix design, water absorption, aggregate impact, flakiness, elongation, plasticity index, Marshall stability और फ्लो वैल्यू। फिर साइट पे क्या करते हो आप, इसमें ग्रेडेशन करते हो, binder content test of temperature, field density test करते हो। और बिटुमिनस कंक्रीट में आपको क्या करनी है, फ्लो वैल्यू, मार्शल स्टेबिलिटी, ये दो मोस्ट इंपॉर्टेंट होते हैं, बाकी तो जो रेगुलर चल रहे हैं वो होते होते हैं। और साइट पे जाके आपको करना होता है gradation, binder contact, temperature, FDT. और ड्राई इन कंक्रीट और पीसीसी में आपको मॉडुलस ऑफ सैंड, फाइनेंस उसकी, सिल्ट कंटेंट चेक किया जाता है और साइट पे जाके वर्केबिलिटी, कंप्रेसिबिलिटी, ये सब चीज़ें किया जाता है जो हम कंक्रीट में करते हैं। और फिर पेमेंट क्वालिटी इसमें इसमें आपके ये टेस्ट होते हैं। देखो वीडियो पॉज कर लेना, नोट कर लेना, काफ़ी काम की चीज़ें हैं, ठीक है ये। और जो पीडीएफ चाहिए होगी दे देंगे आपको, कोई दिक्कत नहीं है। जो स्टील में आपको टेस्ट करने होते हैं, यूनिट वेट उसका कैसे चेक करते हैं, ultimate tensile strength, elongation, bend test, rebar test, और फिर साइड पे आप यूनिट वेट, क्रैक ऑब्जर्वेशन, ये सब चीज़ें आप चेक करते हो। फिर आपके जो बिल्डिंग के टॉपिक कवर होंगे वो होगा जो क्वालिटी एश्योरेंस के इंस्पेक्टर मेथोडोलॉजी होती है, जो उसमें हम बात करें personal barricading, lightning, fire extinguisher, cleanness on site, checking points, ये सब चीज़ें आपको बताएगी। फिर नॉलेज ऑफ एक्टिविटी का, मार्किंग और जो सेटिंग आउट होता है, excavation for basement and footing का, फिलिंग और कंपैक्शन का, एटीटी टेस्ट कैसे करते हैं, मैसनरी में आपको पूरा कंप्लीट स्टार्ट से एंड तक इंस्पेक्शन कैसे करते हैं वो आपको बताया जाएगा। रीइंफोर्समेंट में जनरल आपको क्या चेक करने होता है QA/QC में, वो आपको बताया जाएगा। कंक्रीट में हर एक टेस्ट, हर एक प्रोसीजर आपको बताया जाएगा। ब्लॉक वर्क में आप देख रहे हो, और देखो इधर से आपको आइडिया लग रहा है, आप किसी भी Interview में बैठोगे ये ये चीज़ें आपसे पूछी जा सकती हैं और आपको ये ये चीज़ें आती होंगी, आपको जॉब मिलेगी। QA/QC में आप अपना करियर बना सकते हो। हाकिंग का क्या नॉलेज आपको होना चाहिए, क्यों करते हैं, वो आपको बताया जाएगा।
एक्सपेंडेड मेटल फिक्सिंग जो रहती है, आप सामने देख रहे हो, ये कैसे करते हैं, इसका क्वालिटी कैसे टेस्ट किया जाता है। कॉर्नर जो बैंड्स रहते हैं उनका नॉलेज कैसे, उसका इंस्पेक्शन कैसे आपको करना है। प्लम्बिंग वर्क जो रहता है, अगर मैं एग्जांपल लूँ, प्लम्बिंग वर्क में आपको इंटरनल वर्क जो वाटर लाइन और यूपीवीसी के ट्रैप्स, एक्सटर्नल पाइप वर्क के बारे में, soil waste, rain water, S W R, duct and high level pipe work, reticulated L P G system, ये सब का नॉलेज आपको मिलेगा। इलेक्ट्रिकल में high voltage, H B, extra high, ये कंप्लीट आपको QA/QC में आना चाहिए और ये आपको सिखाया जाने वाला है। जिप्सम वर्क में आपको ये आना चाहिए। इसीलिए मैं बोल रहा था ये नॉलेजेबल वीडियो, इसमें हमें पूरी डिटेल मिल गई यार। आपको साइट पे Interview में क्या पूछा जाएगा और साइट पे क्या करना है आपको जाके। प्लास्टिक में आपको ये आना चाहिए, ये सामने आप देख रहे हो पूरे चेक्स आपको आने चाहिए, ये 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 ये। और फिर हम वाटर प्रूफिंग में अगर देखते हैं तो हमें ये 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 सब चेक्स आने चाहिए। पेंटिंग में हम देखते हैं तो पेंटिंग में हमें ये सब सब आना चाहिए। और ये कोर्स में आपको सब कुछ मिलने वाला है और एक अच्छे प्राइस में मिलने वाला है। मैं प्राइस आगे आपको बताने वाला हूँ। वॉल टाइलिंग, ग्राउटिंग, इसका पूरा क्वालिटी चेक कैसे करना है, granite marble, metal work, wood work, flooring. और इस कोर्स को अगर आप लेते हो, देखो आपको आइडिया लग गया क्या मिलने वाला है और ये कोर्स में मिलेगा आपको, आता है तो अच्छी बात है, आप सीखिए और सीखिए, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर कोर्स लेना चाहते हो, लाइफ टाइम वैलिडिटी रहेगी, वैलिड आईएसओ सर्टिफिकेट मिलेगा, रेगुलर डाउट सॉल्विंग सेशन रहेंगे, प्रैक्टिस के लिए मटेरियल, डेटा, पीडीएफ सब कुछ आपको दिया जाएगा, एक्सेल शीट्स दिए जाएंगे, फॉर्मेट्स दिए जाएंगे और कुछ ऐसा सर्टिफिकेट आपको दिया जाएगा। जब आपको सर्टिफिकेट मिल गया और क्या चाहिए, सर्टिफिकेट आपको आपकी Interview में काम आएगा, आप खुद का काम करते हो उसमें भी काम आने वाला है। तो QA/QC का कोर्स तीन दिन का ऑफर रख रहा है solitude education, ये करवाने वाला है, मैं नहीं करवा रहा। solitude education एक इंस्टीट्यूट है जो आपको ये करवाएगा और इसका रेगुलर प्राइस है इस कोर्स का टेन थाउजेंड, लेकिन आपको सिर्फ ऑफर प्राइस में मिलता है वन ट्रिपल नाइन का, मतलब अप्रॉक्स टू थाउजेंड आपको पे करना। जो भी स्किल्स मैंने आपको बताई आप घर बैठ के इजीली सीख सकते हो टू थाउजेंड में और एटी परसेंट ऑफ इसमें रहने वाला है। इसके लिए आपको करना क्या है, इसके लिए आपको ऐप डाउनलोड करनी है। ऐप डिस्क्रिप्शन में लिंक रहेगा, उस ऐप को डाउनलोड करना है, भले प्ले स्टोर से करो भले आईओएस से इंस्टॉल करके आप ये कोर्स ले सकते हो। और लिमिटेड सीट्स हैं, हंड्रेड सीट्स कुछ है, तो वो आपके लिए फिल करनी है, तो जितनी जल्दी अप्लाई करोगे उतना अच्छा है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल देता हूँ, जल्दी जाके अप्लाई कर लो।